So welcome to the channel. और आज हम इस लेक्चर में पढ़ने वाले हैं वेरियस टाइप्स ऑफ प्रेशर्स। ठीक है, मैंने लास्ट टॉपिक में बताया था कि वेरियस टाइप्स ऑफ प्रेशर्स क्या होगा, atmospheric pressure, absolute pressure, gauge pressure and vacuum pressure. अब इसमें एक डायग्राम बनाया हुआ है इन चारों के ऊपर, एक बेस्ट फॉर एग्जाम्पल। ए है ना लाइन जो बॉटम में देख रहे हो, ए हमारा एब्सोल्यूट जीरो प्रेशर लाइन है, ठीक है। और ए जो डिस्टेंस है इसको मैंने नाम दिया है ए। ये ए किस चीज़ का है, तो क्या एब्सोल्यूट प्रेशर एट ए। अब इसमें कुछ डिवाइड्स है। ए तो मैंने बता दी कि एब्सोल्यूट प्रेशर एट ए हो गया। अब इसी का बी भी दिया हुआ है, absolute pressure at B, okay, इतना हुआ। अब ए और बी में हमको क्या कैलकुलेशंस होगी इसमें वो बताना है। तो जैसे कि ये हमारा समझ लो Atmospheric pressure है, ठीक है, जो हमारा वायु है वो एयर ऑक्सीजन, ठीक है। अब Atmospheric pressure तक जो लाइन है उसमें हमें कुछ क्या मिलेगा, 0.736 हेड ऑफ मर्क्यूरी, 101.43 किलोन्यूटन पर एम, अ, मीटर स्क्वायर, इतने कुछ हमें नंबर्स मिलेंगे। अब Atmospheric के प्रेशर के ऊपर जो जाएगा ना वो रहेगा Guage Pressure, और Absolute pressure एट बी और Guage Pressure के बीच में रहेगा Vaccume pressure. और हाँ, एक और बात बताता हूँ कि एटॉमिक प्रेशर के ऊपर जो जाएगा उसको पॉजिटिव लेते हैं और इसको नेगेटिव लेते हैं, ठीक है। अब बढ़ते हैं इनकी डेफिनेशंस की तरफ। इनकी डेफिनेशंस क्या है कि Atmospheric pressure की पहले पढ़ेंगे कि air surrounding the earth passes same weight due to its weight the air exert on pressure the surface of the earth. यानी कि जो अर्थ है, अर्थ के जो सराउंडिंग में जो एयर है वो पास हो रही है, तो कुछ वेट, उस एयर का भी वेट तो होगा ही, बट ऑब्वियस है, तो उसका जो वेट होगा, ठीक है, वो वेट किस पे एग्जर्ट कर रहा है, प्रेशर किस पे लगा रहा है, सरफेस ऑफ द अर्थ पे लगा रहा है, ठीक है। अबे धरती का गोला है तो इधर कुछ एयर घूम रही है, ओके, अब ये जो एयर घूम रही है ना, ये एयर का कुछ वेट होगा, वो वेट किस पे लग रहा होगा कि अर्थ के सरफेस पे लग रहा होगा। ओके, फिर जो आता है इसमें बोला है this pressure is known as atmospheric pressure. इसको क्या बोलते हैं? Atmospheric pressure. और इसको किससे मेजर करते हैं? अभी बोलोगे कि भाई वेट कैसे आपको पता है किसका कैसा वेट है, कैसे आप इसको मेजर करोगे, कितना लग रहा है, तो it can be measured by barometer. एक बैरोमीटर का एक मशीन आता है, उससे हम कैलकुलेट करेंगे। और वही जो मैंने अभी बताया, ठीक है। फिर Absolute pressure. अब Absolute pressure क्या होता है वो, when a pressure measured with reference to absolute zero pressure it is known as absolute pressure. Simple absolute pressure अब भी बताया मैंने ऊपर, कहा गया ये रहा absolute pressure, zero positive line, ये जो मैंने लाइन बताई थी खींच के, ठीक है, ये क्या है Absolute pressure, यहाँ पे क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। ये जो प्रेशर की जो लाइन है ना वो एब्सोल्यूट पे हमेशा जीरो होती है। ओके, फिर आता है Guage Pressure, जो मैंने बताया Atmospheric pressure के क्या ऊपर रहता है, वो क्या है, when the pressure measure with reference to atmospheric pressure, क्या बोला इसमें, when the pressure measured with reference to atmospheric pressure it is known as Gauge pressure, ठीक है। कहा गया डायग्राम, ए रहा, ए रहा Atmospheric pressure ये है, Atmospheric pressure यहाँ पे लिखा है, इसके ऊपर क्या है Guage Pressure, उसी को बोलते हैं, ठीक है। और इसको हम दूसरा क्या बोल सकते हैं, it is also known as positive gauge pressure, got it. अब Vaccume pressure, Vaccume pressure क्या, वो Atmospheric pressure जो बी था, बी पॉइंट मैंने बताया ऊपर, और Atmospheric pressure, ठीक है, ये क्या Absolute pressure का ये बी पॉइंट, और ये हो गया अपना लाइन Atmospheric pressure, उसके बीच में क्या दिया हुआ है Vaccume pressure, उसी को क्या बोलेंगे अभी कि when the pressure measured with reference to atmospheric pressure but it is below atmospheric pressure, but obvious वो Atmospheric pressure की हमें एक लाइन दी हुई थी, ठीक है, एक ऐसे लाइन दी हुई है, उसके नीचे है Vaccume pressure, ठीक है, तो it is known as Vaccume pressure. ऐसा क्यों Guage Pressure और Vaccume pressure? क्योंकि Guage Pressure में क्या होता है कि हम फॉर एग्जांपल वैक्यूम आपने देखा है, वैक्यूम क्या होता है, घर में सब क्या होता है, ठीक है, घर में सबके वैक्यूम होता है, मतलब ऑलमोस्ट होता ही है। तो वैक्यूम क्या करता है, एयर को सक करता है, सक करता है, ठीक है। एयर क्या होगी इसमें, सक होगी, यानी कि क्या कर रहा है, खींच रहा है, खींच रहा है, तो ये क्या होगा, नेगेटिव। और Guage Pressure क्या करेगा, वो हवा पास आउट करेगा, समझ गए।
इसलिए इसका जो डिफरेंस है वो क्या है, it is also known as negative gauge pressure और सक्शन। ठीक है, सक्शन मतलब तो समझ ही गए, वैक्यूम क्या करता है, गंदी हवा को सक करता है, मतलब हवा खींचता है। ठीक है, इसलिए उसको हम बोलेंगे नेगेटिव Guage Pressure. अब इसको एक मैथमेटिकली हमने एक प्रूव भी किया है, ठीक है, अब मैथमेटिकली बताया है ताकि आपको और अच्छे से पता चले कि क्या बोला कि Absolute pressure जो रहेगा उसको हम किसको, अ, किससे डोनेट करेंगे, ए से डोनेट करेंगे, डिनोट करेंगे, सॉरी, इसको हम किससे डिनोट करेंगे, ए से डिनोट करेंगे। अब ये क्या बोलता है कि Atmospheric pressure plus gauge, यानी कि पी ए बी हो गया, प्रेशर का P A B equals to P atmosphere plus P gauge. A किसके लिए था, Absolute pressure ए पॉइंट के लिए था। कहा गया ए पॉइंट, ए वाली जो लाइन बताई थी मैंने, ए वाली, ये जो लाइन है, इस पॉइंट को कैलकुलेट करने के लिए फॉर्मूला रहेगा हमारा Atmospheric pressure plus gauge. क्यों लिया मैं आप ही आपको बताता हूँ। अभी ये है Atmospheric pressure है, ये हमारा Atmospheric pressure था, यहाँ तक Atmospheric pressure आ गया, इसको प्लस करेंगे गॉज के साथ तो हमें ओवरऑल पूरा मिल जाएगा, बट ऑब्वियस ये हमें मिल जाएगा। ठीक है, फिर हमारा जो आता है Absolute pressure at B, Absolute pressure at B, उसको डिनोट नहीं किया गया, सॉरी वो गलत था, बट उसको हम Absolute pressure ए और बी दो पॉइंट दिए हुए हैं, तो दो पॉइंट ढूँढने के लिए हम ढूंढेंगे तो Atmospheric pressure माइनस गॉज आ गया, जो कि रहेगा हमारा P A B equals to P atmosphere minus P gauge. Simple तरीका अभी मैंने बताया कि अगर हमें खाली इतना ढूंढना है, ओके, पी एटमॉस्फेयर इतना हमें ढूंढना है तो कैसे ढूंढा जाएगा, बट ऑब्वियस हमें पहले तो किसको, इसको इससे माइनस करना पड़ेगा, तभी हमको ये मिल जाएगा। ठीक है, तब हमें बी मिल जाएगा। ओके, तो आज का सिर्फ टॉपिक इतना ही था कि कौन से टाइप्स के प्रेशर्स होते हैं और उसमें क्या होता है। तो पहला बताते हैं Atmospheric pressure, जो कि, अ, कुछ जो हवा हमारे सराउंडिंग घूमती है अर्थ के, उसका कुछ वेट होता है, वो वेट किस पे प्रेशर लगाता है, तो क्या सरफेस ऑफ अर्थ पे प्रेशर लगाता है। ठीक है, ये हमारा पहला टॉपिक हो गया। ठीक है, एक पहला टॉपिक हमारा हो गया। फिर Absolute pressure आ गया। Absolute pressure हमेशा क्या रहेगा, जीरो पे रहेगा, जीरो लाइन पे रहेगा। ठीक है, फिर Guage Pressure, जो कि Atmospheric pressure की जो लाइन होती है उसके ऊपर अपर साइड, वो हमारा हो गया Guage Pressure, जो पॉजिटिव में हम गिनते हैं। फिर Vaccume pressure, जो कि Atmospheric pressure के नीचे और Absolute pressure के ऊपर, यानी कि इन दोनों के बीच में। ये चार पॉइंट्स हो गए हमारे क्लियर, ठीक है। आज का ये टॉपिक था, और कुछ ना समझ आया तो कमेंट जरूर कर देना। And thank you for watching. Please like करना और शेयर्स करना जितना हो सके। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये जी टी के पेपर्स में पूछते हैं। इसके ऊपर फॉर्मूलाज है, एयर है, ये फॉर्मूलाज पूछे जाते हैं। Okay, thank you and please like and share.